हेलो दोस्तों, मैं अभिषेक राय, आप सभी को स्वागत है आप सभी के पसंदीदा यूट्यूब चैनल Rai Educational में करता हूं, जहां आप सभी U P T T, C T T, K V S, N V S, D triple S B video और शिक्षक भर्ती परीक्षा 2019 की तैयारी करते हैं। दोस्तों, यूपीटीटी 2018 की बहुत ही बड़ी अपडेट आप लोगों के लिए इस वीडियो में लेके आया हूं मैं अभिषेक राय। दोस्तों, जो विद्यार्थी, अभ्यर्थी, जो मित्र, जो साथी, जो शिक्षक, जो भी लोग जा रहे थे हाई कोर्ट, जो भी हाई कोर्ट जाने वाले अभ्यर्थी हैं, वो आयोग की बात अगर नहीं जाने हैं, नहीं पढ़े हैं, नहीं सुने हैं, तो उनके लिए बहुत ही परेशानी हो सकती है। बिना आयोग की बात को सुने हुए वो क्या कह रहे हैं, उनका कथन क्या है, अगर आपने जान लिया इस बात को तो आप बहुत ही आपको प्रभाव पड़ेगा आपके इस फैसले पर, हाई कोर्ट जाने वाले पर। तो ध्यान देखिएगा, ध्यान से पूरी वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और आपको कुछ नया जानने को मिलेगा कि क्या है, आयोग ने क्या कहा है, आयोग ने हाई कोर्ट से भी क्या कहा है और हाई कोर्ट में क्या पक्ष रखा है अपना पहले से ही। तो इसके बारे में पूरी अपडेट आपको इस वीडियो में मिलेगी। तो वीडियो लाइक करिएगा, प्रूफ अपने ऑथेंटिकेशंस, और इसमें हम ओ एम आर के बारे में बातें करेंगे कि जो मित्र ओ एम आर से संबंधित प्रश्न पूछ रहे थे उससे संबंधित भी इसमें कई अपडेट मैं लेके आया हूं। तो अंत तक देखिएगा वीडियो, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो ऐसे लेटेस्ट नोटिफिकेशन के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं क्या है खास आप लोगों के लिए। तो दोस्तों, ये रहा आप लोगों के लिए पहले ऑथेंटिकेशन। क्यों सबसे पहले ऑथेंटिकेशन न्यूज़ आप देख लिया करिए कहाँ से कोई टैग करता है, तो ये लाइव हिंदुस्तान डॉट कॉम से मैंने उठाया है। क्या है खास इसमें कि उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा 2018 के संबंध में 30 नवंबर को संशोधित उत्तर कुंजी जारी कर दी गई। लगभग छः प्रश्नों पर उत्तर बदले गए हैं और किसी प्रश्न पर आयोग ने सहमति देने से और नए जो प्रश्न होंगे उससे इनकार कर दिया है। इसके संबंध में प्रतियोगी छात्रों ने हाईकोर्ट जाने का निर्णय लिया है, लेकिन आयोग ने सचिव अनिल भूषण चतुर्वेदी का कहना है कि संशोधित उत्तरमाला पर भी किसी प्रकार का आपत्ति स्वीकार नहीं की जाएगी। ये तो सीधे तौर पर दो टुक वाली भाषा में उन्होंने बोल दिया है कि कोई आपत्ति नहीं स्वीकार की जाएगी। तो भैया क्या है, क्यों ऐसा बोल रहे हैं, इतना कॉन्फिडेंस क्यों है इनको, तो वो आगे इसी देख लेते हैं रिपोर्ट में क्या है। इसके संबंध में आयोग ने पहले ही हाई कोर्ट में रिट दायर रखी है। जो लोग हाई कोर्ट में जा रहे हैं वो ये चीज़ ध्यान रखें कि कोई भी नए प्रश्न पर कोई संशोधन नहीं होगा, उसके लिए हाई कोर्ट में पहले से रिट दायर कर दिया है आयोग ने। बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज़ आपके लिए होने वाला है। आपके फैसले क्षण भर में आपके फैसले डगमगा सकते हैं इस न्यूज़ से। तो अपने प्रूफ और अपने ऑथेंटिकेशन को मजबूत रखिएगा और आगे पढ़िए क्या है इसमें।
इसका मतलब कि यदि केवी कोई रिट लगा सकता है तो सरकार उन लोगों से पहले मामला कोर्ट के हवाले पर कर रखा है जो कोर्ट में जाने का विचार कर रहे हैं। सरकार कोर्ट में कहेगा कि आप मामले को समझकर उनके पक्ष पर विचार करें, परंतु भर्ती प्रक्रिया न रोकें। बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है दोस्तों, जो अभ्यर्थी 2018 में संशोधित उत्तर कुंजिका के ऊपर आपत्ति कर रहे हैं और और प्रश्नों और उत्तरों के लिए वो मान रखने के लिए अपनी हाई कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाने वाले हैं सोमवार को, तो उनके लिए बहुत खास होने वाला है ये न्यूज़। उन्होंने डायरेक्ट यही बोला है कि कोर्ट विचार कर सकता है, कोर्ट बोल सकता है आयोग को कि आप इस पे विचार करिए, लेकिन आप भर्ती प्रक्रिया नहीं रोक सकते, न रोकें। तो ये बहुत बड़ी अपडेट आप लोगों के लिए कि कोर्ट ने भी सीधा पहले ही बोल दिया है। आइए आगे चलते हैं, एम आर के संबंध में जो भी था, क्या था, क्या गलतियाँ थी, क्या नहीं थी, उसके बारे में थोड़ी डिटेल देख लेते हैं। तो यूपी शिक्षक पात्रता परीक्षा 2018 में रोल नंबर सहित अन्य गलत जानकारियाँ भरने पर अभ्यर्थियों की मुश्किलें बढ़ सकती हैं, क्योंकि 2018 में रोल नंबर सहित अन्य गलत जानकारियाँ भरने पर अभ्यर्थियों की मुश्किलें बढ़ सकती हैं। ऐसा इसलिए क्योंकि कंप्यूटर बेस्ड मूल्यांकन के चलते गलत ओएमआर शीट का मूल्यांकन नहीं हो पाएगा। ऐसे में अभ्यर्थियों की मुश्किलें ज़ाहिर तौर पर बढ़ेंगी। इसी क्रम में गलत बुकलेट सीरीज सहित अन्य गलत जानकारी भरने के मामले में अभ्यर्थी ओएमआर शीट में हुई गलतियों को लेकर सुधार की मांग कर रहे हैं। तो ये तो पहले से ही लंबित चल रहा है केस, और इसको तो पिछली बार का जो था हाई कोर्ट ने भी फटकार लगाई थी कि जो अभ्यर्थी फिलअप करने में त्रुटि कर सकते हैं तो वो शिक्षक बनने लायक नहीं है, सीधे तौर पर हाई कोर्ट ने बोला था। तो ओ एम आर में लेकिन परीक्षा नियामक ने भी राहत दी थी पहले कि अभ्यर्थी के पक्ष में ही ओ एम आर की जांच की जाएगी। हालांकि जो होगा वो रिजल्ट आने पर ही पता चल पाएगा। और इसमें डिटेल ये है कि गलती में सुधार होना चाहिए। वहीं सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी अनिल भूषण चतुर्वेदी का कहना है कि ओ एम आर शीट को लेकर गाइडलाइन जारी ही, ही जारी कर दी गई है। सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी के मुताबिक कंप्यूटर के आधार पर ओ एम आर शीट का मूल्यांकन किया जाएगा। इसमें किसी भी तरह के बदलाव का कोई प्रावधान नहीं है। ओ एम आर शीट में संशोधन अगर किया जाता है तो परीक्षा नियामक प्राधिकारी पर ही गड़बड़ियों के आरोप लग सकते हैं, इसलिए ओ एम आर शीट पर कई गलतियों में सुधार जो की गई गलतियां उस पर सुधार नहीं किया जाएगा। तो ये बहुत बड़ी अपडेट आप लोगों के लिए है फ्रेंड्स। और जो भी फ्रेंड्स ऑथेंटिकेशंस को लेके, प्रूफ को लेके, वैलिडिटी को लेके वहाँ जाएंगे तो इस बात की पूरी पुष्टि कर लें कि उनके आधार बहुत ज़्यादा मजबूत हैं, उनके प्रूफ बहुत ज़्यादा मजबूत हैं, तो, तो ही वो जाके हाई कोर्ट के पास पहुँचें। और ज़रूर जाएं, क्योंकि अपनी मांग रखने का आपके पास अधिकार है और यही आपके पास आखिरी मौका है। तो भर्ती प्रक्रिया तो नहीं रुकने वाले, सीधी तौर पर हाई कोर्ट ने भी बोल दिया है। हालांकि आपके प्रूफें पे, आपके ऑथेंटिकेशन पे विचार ज़रूर करने पे बोल सकती है कोर्ट आयोग को। तो बने रहिए ऐसे लेटेस्ट वीडियोस के लिए और ऐसे ही न्यूज़ अपडेट के लिए हमारे चैनल पे, क्योंकि कल से पल पल की खबरें आपको हमारे चैनल पर मिलती रहेंगी। तो बने रहिए हमारे साथ, शेयर करते रहिए, लाइक करते रहिए। Thank you so much.